Hello friends, welcome to my channel आज की वीडियो में हम देखेंगे बच्चे को सेफ्स नेम कैसे सिखाए जाए Friends, सेफ्स नेम सिखाने के लिए इस तरह की activity books हम ला सकते हैं मार्केट में easily available है सेफ्स की recognition सिखाने के लिए हम इस तरह की activity books का इस्तमाल कर सकते हैं तो देखते हैं कैसे करें सेफ्स कैसी है? square s q u a r e square इस से square सेफ्स next star इस सी star सेफ्स ये कैसी सेफ्स है? star की सेफ्स है s-t-a-r star नेक्स देखेंगे heart ये एक heart की shape में है ये क्या है friends kids को दिखाएंगे ये क्या है it's a cake ये cake कैसी shape में है cake की क्या shape है it's it is heart shape cake next rectangle rectangle it's a ice cream rectangle shape ice cream next है circle circle को देखेंगे it's very round circle next देखेंगे oval it's a oval shape oval shaped watermelon तो friends इस तरह से आप बच्चे को सभी shapes सिखा सकते हैं friends जब इस तरह की pics आपके हाथ में होंगी तो आप बच्चे को कहिए कि वो उनकी shapes name पर उन्हें पुट करें जैसे circle तो इस बच्चे को दीजिए उसके हाथ में और वो उन्हें circle पर लगाएगा उसे recite करने के लिए बोलें बच्चे जब recite करते हैं तभी सीखते हैं बच्चे को बार-बार recite करवाएए circle बच्चे को सिखाएए कि ओवल सेप का watermelon होता है तरबूज काइट ये तो सभी बच्चे जानते हैं काइट डाइमंड सेप काइट और लास्ट ट्राइंगल इस तरह से बच्चा इने पुट करेगा तो वो enjoy भी करेगा इस study को और सेप ने बहुत ही आसानी से सीख जाएगा इस activity को इस तरह से भी बच्चे के हाथ में दे सकते हैं थाकि वो अपनी सेप क्रियेट कर सके क्रियोंस कोई भी क्रियोंस दे दीजिए और बच्चे को बोलिए कि इसके राउंड में इसके चारो तरफ इस तरह से वो हाथ की ग्रिप बनाते हुए सेप बनाए और यह उसकी सेप भ्यार हो जाएगी नेक्श देखते हैं यह बन गया हमारा सरकल में सेप तो बच्चे को जरूर सिखा दे सरकल स्क्वेर यह कौन सी सेप है ट्राइंगल टी आर आई ए ए एन जी ए ए ट्राइंगल बच्चे को सेप रिकेगनाईजेशन सरकल स्क्वेर रेक्टेंगल ट्राइंगल इससे जरूर सिखा है तो थेंक्यू एव आईस दे